Hello friends, welcome back to my study secrets channel. दोस्तों, जैसा कि आप सभी ने थंबनेल में देख ही लिया होगा कि आज से हम mppsc prelims exam के इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस की सीरीज स्टार्ट करने वाले हैं, जिसमें हम सिलेबस वाइज एक एक टॉपिक को कंप्लीट करते चलेंगे, जिसमें आज का टॉपिक है मध्यप्रदेश के प्रमुख राजवंश। I hope ये सीरीज आप सभी के लिए काफ़ी हेल्पफुल होगी। चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, किस सिंधिया शासक ने राजधानी उज्जैन से ग्वालियर स्थानांतरित की थी? इसके ऑप्शंस हैं महादजी सिंधिया, जीवाजी राव सिंधिया, माधवराव सिंधिया या दौलत राव सिंधिया। इसका सही आंसर है दौलत राव सिंधिया। दौलत राव सिंधिया द्वारा वर्ष 1810 में उज्जैन से ग्वालियर राजधानी स्थानांतरित की गई थी। अगला प्रश्न, इंदौर के होलकर राजाओं ने कहाँ शासन किया? इसके ऑप्शंस हैं उज्जैन, गोंडवाना, मालवा या महाकौशल। इसका सही आंसर है मालवा। मुगलों के पतन के बाद होलकर वंश ने मालवा पर शासन किया था और इस वंश के संस्थापक मल्हार राव होलकर थे। होलकर वंश मध्यप्रदेश के प्रमुख वंश में से एक है। अगला प्रश्न, खजुराहो के प्रसिद्ध मंदिरों का निर्माण किस वंश के शासकों ने कराया था? इसके ऑप्शंस हैं चंदेल वंश ने, शुंग वंश ने, परिहार वंश ने या परमार वंश ने। इसका सही आंसर है चंदेल वंश ने। खजुराहो के प्रसिद्ध मंदिरों का निर्माण चंदेल शासकों द्वारा 950 ईस्वी से 1050 ईस्वी में करवाया गया था, जिसे यूनेस्को द्वारा विश्व धरोहर में भी शामिल किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्यप्रदेश में नागवंश के संस्थापक कौन थे? इसके ऑप्शंस हैं गौतमीपुत्र शातकर्णी, विंध्य शक्ति, वृषनाथ या गोविंद तृतीय। इसका सही आंसर है वृषनाथ। वृषनाथ ने ही नागवंश की स्थापना की थी। यह गौतमीपुत्र शातकर्णी सातवाहन वंश से संबंधित है और विंध्य शक्ति वाकाटक वंश से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्यप्रदेश के प्रमुख राजवंश एवं राजधानी से संबंधित निम्नलिखित कौन सा जोड़ा सही नहीं है? ऑप्शंस हैं होलीकर वंश दसपुर, कलचुरी वंश त्रिपुरी, बुंदेला वंश ओरछा या परमार वंश इंदौर। इसका सही आंसर है परमार वंश इंदौर, क्योंकि परमार वंश की राजधानी धार यानी मालवा क्षेत्र से संबंधित है। अगर बात करें बाकी वंश की, जैसे होलीकर वंश की दसपुर है, कलचुरी वंश की त्रिपुरी है और बुंदेला वंश की ओरछा राजधानी है। कोल्ड की वजह से वॉइस थोड़ी चेंज हो चुकी है, सो थोड़ा कॉपरेट कर लीजिएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन, अमझेरा रियासत का संबंध किस जिले से है? इसके ऑप्शन हैं खरगोन, धार, झाबुआ या इनमें से कोई नहीं। इसका सही आंसर है धार जिले से। मध्य प्रदेश का ये धार जिला पश्चिमी मध्य प्रदेश के मालवा क्षेत्र में स्थित है और इस शहर की स्थापना परमार राजा भोज ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस महाजनपद का संबंध मध्य प्रदेश से है? काशी, अवंती, वैशाली या मगध? इसका सही आंसर है अवंती। बौद्ध ग्रंथ अंगुत्तर निकाय के अनुसार महाजनपदों की संख्या 16 थी, जिनमें चेदी और अवंती मध्य प्रदेश से संबंधित हैं। अगला प्रश्न, मध्य प्रदेश के प्रमुख वंश और संस्थापक निम्न में से गलत हैं। इसके ऑप्शंस हैं होलकर वंश, मल्हार राव होलकर, कलचुरी वंश, कृष्णराज, नागवंश, वृषनाथ या शुंग वंश, पुष्यमित्र शुंग। इसका सही आंसर है कलचुरी वंश, कृष्णराज, क्योंकि कलचुरी वंश के संस्थापक वामराज देव थे, जबकि कृष्णराज पहले ज्ञात शासक थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, बुंदेला शासकों की राजधानी कहाँ स्थित थी? इसके ऑप्शंस हैं सागर, ओरछा, शिवपुरी या दतिया। इसका सही आंसर है ओरछा। बुंदेला शासकों ने अपनी राजधानी ओरछा को बनाई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्तमान भोपाल का संस्थापक कौन था? इसके ऑप्शंस हैं दोस्त मोहम्मद, कैलाशनाथ काटजू, बाबर या रविशंकर शुक्ल। इसका सही आंसर है दोस्त मोहम्मद। इन्होंने जगदीशपुर को राजधानी बनाया था और इसका नाम बदलकर इस्लाम नगर कर दिया था। अगला प्रश्न, दक्षिणी अवंती महाजनपद की राजधानी कहाँ थी? इसके ऑप्शंस हैं उज्जैन, नखर, विदिशा या महिष्मती। इसका सही आंसर है महिष्मती। अवंती प्राचीन भारत का राज्य था जो कि वर्तमान में मध्य प्रदेश में है। इसमें उत्तरी अवंती की राजधानी उज्जैनी और दक्षिणी अवंती की राजधानी महिष्मती थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, होलकर वंश की राजधानी कहाँ थी? ऑप्शंस है ग्वालियर, खंडवा, भोपाल या इंदौर। इसका सही आंसर है इंदौर। होलकर वंश की राजधानी इंदौर थी, जो कि उन्होंने 1818 ईस्वी में बनाई थी और होलकर वंश के संस्थापक मल्हार राव होलकर हैं।
अगला प्रश्न, खजुराहो किस वंशज की सांस्कृतिक राजधानी थी? इसके ऑप्शंस है पल्लव वंश, मौर्य वंश, गुप्त वंश या चंदेल वंश। इसका सही आंसर है चंदेल वंश। चंदेल वंश के प्रमुख राजाओं जैसे राजा धंग और राजा गण द्वारा खजुराहो के मंदिरों का निर्माण कराया गया था, जो कि यूनेस्को की विश्व धरोहर में शामिल है। अगला प्रश्न, ग्वालियर का किला किसने बनवाया था? इसके ऑप्शंस हैं सूरज सेन, मान सिंह, विक्रमादित्य या वीर सिंह। इसका सही आंसर है मानसिंह तोमर द्वारा। मानसिंह तोमर द्वारा पांचवी से छठवीं शताब्दी में यह किला बनवाया गया था, जो कि गो पर्वत में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा राजवंश मध्य प्रदेश से संबंधित है? इसके ऑप्शंस हैं कलचुरी वंश, प्रतिहार वंश, चालुक्य वंश या काकतीय वंश। इसका सही आंसर है कलचुरी वंश, जिसकी राजधानी त्रिपुरी यानी वर्तमान जबलपुर थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन परमार वंश का शासक नहीं था? इसके ऑप्शंस हैं उपेंद्र, मुंज, गांगेय देव या उदयादित्य। इसका सही आंसर है गांगेय देव। यहाँ उपेंद्र कृष्णराज, वाकपति मुंज और उदयादित्य तीनों परमार वंश के शासक थे, जबकि गांगेय देव कलचुरी वंश का प्रमुख शासक था। अगला प्रश्न, बिंदुसार की मृत्यु के समय अशोक किस प्रांत का गवर्नर था? इसके ऑप्शंस हैं उज्जैन, तक्षशिला, सुवर्णगिरी या तोसली। इसका सही आंसर है उज्जैन। बिंदुसार की मृत्यु के टाइम अशोक उज्जैन का गवर्नर था। आई होप ये वीडियो आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होगा। So thank you so much for watching this video. इसी तरह की और भी यूज़फुल वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि आगे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।